जय माता रानी की। दोस्तों, आपके अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा, माता काली की आशीर्वाद आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। आज की वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि सिर्फ एक दिन में आपके सारे काम बनने लगेंगे, सारे शुभ काम जब काली माता के मंदिर में अमावस्या के दिन चढ़ाएंगे ये तीन चीज़, 110% की guarantee के साथ आपके सारे काम बनेंगे। भक्तों, जब आप अमावस्या के दिन माँ काली को चढ़ाएंगे यह तीन चीज़ें, मैं आपको वीडियो में तीन चीज़ें बताने जा रही हूँ। यह चीज़ें पता है कब चढ़ाई जाती है? जब हमारी कोई मनोकामनाएं पूरी नहीं होती है, कोई अरदास पूरी नहीं हो, हमने बहुत कुछ कर लिया, उपाय कर लिया, सब कुछ कर लिया और करके सब कुछ बैठ गए हैं हार के, लेकिन अभी तक हमारे देवी देवता के आगे कोई सुनवाई नहीं हुई है, तब जाके आपको क्या करना है, चाहे आप किसी भी देवी देवता की पूजा कर लो, लेकिन माँ काली को आपको यह तीन चीज़ चढ़ा चढ़ाना है, ठीक है। जब आप माता अमावस्या के दिन ये तीन चीज़ चढ़ाएंगे तो guarantee के साथ आपके सारे काम बनने लगेंगे, चाहे कैसा भी काम हो। जिन कामों में रुकावट अड़चन आपके पहले से ही आ रही हो या कुछ दिनों से आने लगी है, सब कुछ उसी समय पर ख़त्म होगी जब आप माता को यह तीन चीज़ चढ़ाएंगे। जब जैसे ही मान लीजिए आपने ये माता को तीन चीज़ें चढ़ा दी, उसके बाद जो भी रुकावट अड़चन या पितृदोष या फिर देवी देवता की नाराज कुछ भी हो आपके घर में, किसी वजह से आपके कोई शुभ काम नहीं बन रहे हैं, तो जब माँ काली को ये चीज़ चढ़ाएंगे तो माँ काली स्वयं खुद माँ काली आपके घर में प्रवेश करेंगी और आपके सभी शुभ सभी शुभ कार्यों को तुरंत पूरा करेंगी, निश्चित पूरा करेंगी और एक दिन में ही आपको चमत्कार दिखेगा। 110% की guarantee है। जब आप करेंगे तो एक दिन में ही आपके सारे काम बनने लगेंगे। आप खुद ही देखिएगा अपनी आंखों से ये चमत्कार कि एक बार में महाकाली को ये चढ़ाते ही आपके काम कैसे बनेंगे। तो मैं आपको सब कुछ वीडियो के माध्यम से बताऊंगी। बताने से पहले रिक्वेस्ट है भक्तों कि अगर जो भी भक्त चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा, ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। इससे क्या होगा ना कि भक्ति से जुड़ी कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन आप भक्तों तक तुरंत पहुंच जाए। देखिए भक्तों, आपको करना क्या है, कि जैसे अमावस्या का दिन होता है ना, महीने में कितनी बार अमावस्या होती है? जब भी अमावस्या महीने में जितनी बार भी अमावस्या पड़ती है, तो जब भी अमावस्या पड़ती है, आती है अमावस्या, तभी आपको उसी अमावस्या में आपको यह कार्य करना है। आप चाहे इसी महीने की अमावस्या पर कर लो या अगले महीने के अमावस्या पर, मतलब जब भी अमावस्या आता है तो यह कार्य आपको आप कर सकते हैं, पर वो आपके ऊपर है कि आप कब करना चाहते हैं। लेकिन याद रखिएगा, यह जो कार्य मैं बताने जा रही हूँ यह आपके घर की रोग को मिटाने का वाला कार्य है, रोग मिटाने वाला कार्य है। जो आपके घर में मान लीजिए किसी ने अगर रोक लगा रखी है जिसकी वजह से आपके कोई काम नहीं बनते हैं, या मान लीजिए कोई ऐसी शक्ति बुरी आपके बुरी शक्ति आपके घर में है जो आपके सारे काम बनते बनते काम बिगड़ रही है, तो इस कार्य को करने से आपको इन सब चीज़ों से छुटकारा मिलेगा। स्वयं माँ काली प्रवेश करेंगे आपके घर में और आपके सारे शुभ कार्य एक दिन में ही शुरू होने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, दो तीन चीज़ें बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुन लीजिए। सबसे पहले आपको ग्यारह नींबू की माला लेनी है, अपने घर में बनाना है अपने हाथों से। और दूसरी चीज़ में आपको माता का श्रृंगार लेना है। श्रृंगार में आपको क्या-क्या लेना है, जैसे एक माता की चुनरी ले लेना है, ठीक है, पाँच बता पाँच बता नहीं सॉरी पाँच सात या ग्यारह आपको श्रृंगार के सामान लेने हैं। ठीक है, पाँच चीज़ें ले लीजिए, सात चीज़ें ले लीजिए, ग्यारह चीज़ें ले ले लीजिए श्रृंगार में। आपको जैसा समझ में आए वो वैसा आप लीजिए, पांच चीज़ें, सात चीज़ें, ग्यारह चीज़ें। और श्रृंगार में क्या-क्या लेना है, मेन मेन चीज़ें आपको ले लेनी है पहले, जैसे कि बिंदी, लिपस्टिक, सिंदूर, नाखून पॉलिश, काजल, ये सब मेन मेन चीज़ें होती है, सिंदूर, ये सब मेन मेन चीज़ें होती है। आपको पांच चीज़ें ले लो, सात चीज़ें ले लो, ग्यारह चीज़ें ले लो श्रृंगार की। अगर पूरी सोलह चीज़ें ले लेते हैं ना श्रृंगार का, सोलह श्रृंगार, तो बहुत अच्छा होगा। ठीक है, सोलह भी ले सकते हैं। तो एक आपको श्रृंगार लेना है और तीसरी में आपको लेना है पानी वाला नारियल, जो नवरात्रों में जिसका इस्तेमाल किया जाता है। अब जो पानी वाला नारियल है उसको आपको कलावे से बांध लेना है। ठीक है, कलावे से पांच बार बांधना है। आपको माता काली के मंदिर में जाना है अमावस्या के दिन, और यह कार्य आपको कब करना है, जैसे ही मान लीजिए आप जब शाम के समय दो टाइम मिलते हैं मिलते हैं तब आपको यह कार्य करना है, सुबह नहीं करना है।
जो दो टाइम मिलता है ना, ना दिन रहता है ना रात रहता है, बीच का जो टाइम रहता है ना, वो टाइम में आपको ये कार्य करना है। सुबह नहीं करना है, कभी नहीं करना है, करना है शाम के समय, ठीक है। वो शाम को समय कहा जाता है। जैसे कि टाइम मैं बता दे रही हूँ, छः से सात बजे, छः से सात बजे के बीच में या सात बजे तक, ठीक है, आपको इस कार्य को कर लेना है, ठीक है। छः से सात बजे का जो दिन रहता है ना, टाइम रहता है, ना रात रहता है और ना दिन रहता है, ठीक है। तो उसी समय आपको इस कार्य को कर लेना है। कोई भी काली माता का मंदिर हो आपके आसपास के एरिए में, उस मंदिर में ही जाना है और वहाँ जाके सबसे पहले माता का चुनरी पहनाना है अपने हाथों से, ठीक है। चुनरी पहनाने के बाद माता को श्रृंगार करना है। अब जैसे जो माता काली का माता की जो मूर्ति होगी, अब जो श्रृंगार में आप चीज़ें लाए हैं वो श्रृंगार आपको अपने हाथों से करना है। जैसे लिपस्टिक लाए हैं जो माता के होंठ पर आपको लगा देनी है, ऐसे हल्के हल्के, मतलब तेज़ से नहीं, हल्के हल्के थोड़ा थोड़ा नियम करना है। इस तरीके से माता को श्रृंगार कराना है। अब जैसे सिंदूर लाए हैं तो माता के मांग में आपको सिंदूर लगा देना है, ठीक है। इस तरीके से आपको श्रृंगार को माता को चढ़ाना है। श्रृंगार के बाद बचता है नारियल। नारियल में आपको बोल देना है, हे माता मेरे काम कारोबार को आगे बढ़ाइए, ठीक है। नारियल जब चढ़ाने चढ़ाने की बारी आए तो हाथ में लेकर बोलना है इस तरह की बात कि आप कि मेरे कारोबार को आगे बढ़ाइए, मेरे कार्यों में जो रुकावट हो, जो भी रोग किसी ने कर रखी है या कैसे भी जो टोटका जादू जो भी कर रखा है कुछ भी, तो इसी वक्त इस, इसका काट इसका काट और माता मुझे इसी समय से तू चमत्कार दिखाइए कि जो काम मेरे बनते बनते बिगड़ रहे हैं वह तुरंत ठीक हो। या बोल के नारियल को माथे से लगा के माता के चरणों में धर देना है। जैसे ही नारियल धरेंगे आपकी सारी रुकावटें माता के नीचे आ जाएगी, ठीक है। माता के चरणों में आपकी सारी जो रुका रुकावटें आ रही ना, जो अड़चन, वो आ जाएगी। और उसके बाद आपके सारे कार्य जो भी शुभ कार्य होंगे तुरंत बनने लगेंगे। आप अपनी आंखों से खुद ही चमत्कार देखिएगा, ठीक है। आप कितने भक्त लोग आ, मेरे पिछले वाले वीडियो पर कमेंट किए हैं कि आ, कि जो आपने चौराहा वाला जो उपाय बताया है, चौराहा वाला में कितने लोग देखेंगे तो मारेंगे, किसी ने लिखा है कि डांटेंगे पीटेंगे, इस तरह की वर्ड बोल रहे थे, तो कोई दूसरा उपाय बताएं। तो मैं दूसरा उपाय का भी वीडियो बना दिए हैं, ये उपाय भी आप कर सकते हैं भक्तों। तो ये उपाय भी अगर आप करते हैं तो आपके सारे दुख तकलीफ जितने भी हैं सब मिटेंगे। तो आपको मैंने समझा दिया है। अब मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली।
जय माँ दुर्गा, हर हर महादेव, हर हर महादेव। बा, बाबा भोलेनाथ आपकी हर मनोकामना पूरी करे।